लोकक्त पुलिस ने ग्वालियर में आदिम जाती कल्याण विभाग में पदस्त कनिस्ट लेका अधिकारी को रिश्वत लेते हुए रंगे हातों के रफतार किया आरूपी कर्मचारी का नाम राकेश गुपता बताया जा रहा है और लोकक्त पुलिस के अनुसार आरूपी ने कॉलेज के डिजिटल हस्ताक्षर के सत्यापन और उसे अप्लोट करने के अवज में आविदक से पंद्रा सु रुपे लिये थे लोकक्त इंस्पेक्टर रागवेंद्र सिंग के मताबिक आविदक सुशील कुमार ने शिकायत की थी के शारदा बिहार इस्तित आदिम जाती कल्याण विभाग में पदस्त कनिस्ट लेका अधिकारी राकेश गुपता उनसे दो हजार रुपे की रिश्वत मांग रहा है क् उन्हें अपने कॉलेज के डिजिटल हस्ताक्षर का सत्यापन कराकर अफ्लोट कराना है लोकक्त पुलिस ने सुशील की सिकायस सुने के बाद उसे एक वोईस रेकॉर्डर देकर शुकरवार को आदिम जाती कल्याण विभाग में राकेश के पास भेजा यहां सुशील से र कोकाय तो पुलिस के शिकंजे में हैं और कारवाई जारी है आज तारीक को आवेदक सुसील कुमार मेरे पास आया था और उसने कहा था कि कनिश्ट लेखा अधिकारी सिरी राकेश गुपता उनके कॉलेज के डिजिटल हस्ताच्षर के सत्यापन और अपलोड करने के लिए उनसे दो हज़ार रुपे की मांग कर रहे हैं जिस पर हमने उनको वाइस रिकॉर्डर देकर राकेश गुपता से बातचीत करने के लिए भेजा था जिस पर सुसील कुमार द्वारा राकेश गुपता जी से बातचीत की गई और उनकी बातचीत की रिकॉर्डिंग जब दे देड़ जार पंद्रा सो रुपए लेकर भेजा गया जिस पर राकेश कुपता जारा पंद्रा सो रुपए विश्वत के लिए गए जो उनकी पेंट की बाई जेव से बरामद हुए उनके हाथ गरवाए गए तो उनके हाथ करगीन हुए